मुझा असलाम अलेकम फ्रेंड्स वेलकम तो माई चैनल अलेट रिंक टेंड्स तो फ्रेंड्स उमीद करता हूं कि आप सब लोग खेरियत से होंगे तो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे एपल और चिकंदर का जोस ये बहुत ही ज्यादा मुफीद है जिन लोगों को खून की कमी है तक्रीबन या तक्रीबन 15 दिन से 20 दिन इस्तमाल कर लें और इनका खून जो बिलकुल ही कम है वो जितना होता है उससे भी ज्यादा हो जाएगा तो फ्रेंड्स इसके और भी काफी ज्यादा फाइदे हैं तो फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पे नए तो प्रीज सस्क्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दें तो फ्रेंड्स आज की वीडियो बगाए टाइम जाया किये शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स हमने बनाने हैं दो ग्लास तकरीबन हमने चार एपल जो हैं कुछ लोग जो होते हैं तो यह जो एपल होता है इसे हमारा जाया होता है बस आप यह चीज इसकी रिमूव कर दें बाकि आपको कुछ भी रिमूव करने की जरूरत नहीं है हैं क्योंकि इसका मशीन का जो प्रेशर होता है उसे हमारे ना चिलके पहुझते हैं ना जो इसके दर बीज होते हैं वो भी एक जरा भी कट नहीं होते हैं तो फ्रेंड इसलिए उनके चिलके भी तो आढ़ते हैं तो यह रिजक है इस तरह यह जाया होता है और ब्लैंडर में खुद भोखोद ही जो भी चिलके कुछ भी नहीं ब्लैंड होता हो बिल्कुल आप जूस बनाएंगे तो आप देख स जाते हैं उतनी कर लें और थोड़ा सा काला नमग अगर आप पसंद करते हैं तो एड़ करने करेंगे तो भी कोई मसला नहीं है इससे भी आपका टेस्ट बहुत ही जबर्दस्त मनेंगा हम पहले एपल का जूस निकाल लेंगे और उसके बाद चिकंदर डानेंगे इसके अं पुद ट टो मैंगे इसके जबरेंगे ले एञिसे जबर्दस्ट वाल शजोने करेंगे इसके वालको घबर्स वालका पना हु हो इट एस इसके राद पता हैं तेके पहले इसके भी कोई मनेंगे बगदा है.' कि यह हमारा एपल और चिकंदर का जूस बन के रेड़ी है यह देखें कलर माशा आलला बहुत ही प्याराया है बहुत ही कमाल का जूस बन के तियारे आई सबने पहले एड़ कर ली थी इसे यह उता है इसाब कोई भी जूस फ्रेश जूस बनाए तो आईस अगर आपने यूस क का कलर भी चेंज होता और टेस्ट बरकरार रहती है हम बाद में अटकरतें से आपका कलर भी जो उता है वह भी डिफ्रेंट हो जाता और योख है वो भी बरकरार नहीं गर रहता तो फैंज ने जूस बनके त liters अनर्व जान के तो więc इस प्नान है bardzo हिए झाना ने कि यह दिखि अगर आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी है तो प्रीस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही पहले अगर प्रस कर दें थैंक यो फॉर वाचिंग